हलो व्रेंड्स, वेल्कम टो अर्येंड डायमन इंसिट्यूट डायमन में वैलिएशन फाइनल करने के लिए फोर सीज इंपोर्टन्स होते हैं जो है क्लारिटी, कलर, कट और केरिट वेट जिससे डायमन की वैलिएशन फाइनल होती है इसके अलावा और भी एक एफेक्टिव फैक्टर्स है जो डायमन की वैल्यू को एफेक्ट करता है एंड वो फैक्टर्स है फ्लोरसंस कहा जाता है जब भी कोई काम करो तो काम को गर्वो हो कि ये आपके कलात्मक हातों से हुआ है और ऐसा काम करने के लिए पाउरफूर नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है तो फ्रेंड्स यही नॉलेज आज हम इसी वीडियो में आपके लिए ले के आ है जिसमें हम फ्लोरसंस के बारे में जानेंगे ये फ्लोरसंस का नॉलेज आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा अगर आपको डामंस सेल करना है या परचे expense करना है बीना किसी प्रोबलम जहERS के डामंस सर्टिफाइड हो या नन सर्टिफाइड फ्लोरसंस तो चेक करना ही है वरना आपको आपकी एक गलती से लौस होने के चांसेज है अगर आपने कोई certified diamond का certificate देखा है तो उसमें forces के अलावा fluorescence भी mention होता है सर्टी के बारे में और detail जानने के लिए एक वीडियो हमने हमारी YouTube चैनल पे upload किया है उसमें आप देख सकते हो कि सर्टी को कैसे read करना है चलते हैं हमारे main topic पे जो है fluorescence ये introduction के बाद आपके मन में ये सवाल आया होगा fluorescence क्या होता है fluorescence is the emission of a visible light by a diamond when it is stimulated by invisible rays in short simple language में समझाओ तो अगर diamond को UV light में रखते है और उसका color change होता है तो उसको fluorescence कहते है diamond का color blue हो जाता है UV light में रखने के बाद diamond में और भी color के fluorescence होते है जैसे pink, yellow, orange लेकिन 99% diamond में blue fluorescence होते है जो common है fluorescence भी एक factor है जो diamond की value को effect करता है तो कभी कि आपने ये सूचा है कि diamond में fluorescence आने का reason क्या है diamond के अंदर main elements है जिसकी बज़स से diamond में fluorescence आता है वो है aluminum, boron and nitrogen जो UV light के अंदर react करने के बज़से diamond में color change होने का reason बनते है जो सिर्फ UV light से ही देखे जा सकते है वो loop या normal आखों से पहचाना नहीं जाएगा चलिए तो diamond की अंदर fluorescence के types के बारे में जानते है mainly diamonds में five types के fluorescence होते है none, faint, medium, strong and very strong जैसे कि अभी आपने देखा जैसे जैसे फ्लोरोसंस में none से very strong के और बढ़ता है blue color का shade dark होता जाता है वैसे ही diamond में fluorescence जैसे जैसे बढ़ता जाता है उसकी value कम होती जाती है क्या आपको ये पता है कि कौनसे types के fluorescence से कितने value down होती है आपके business को profitable बनाने के लिए इसकी जैंकरी आपके लिए होना बहुत ही आवस्चिक है और आपको ये business का rule तो पता ही होगा कि business में छोटी छोटे profit एक बड़े लोज से बहुत ही अच्छे होते है So friends, देरकी इस बात की है एक चीज़ तो यादी होगी आपको कि पहले निकलने वाला ही मंजिल को सबसे पहले आसिल करता है तो आप भी Aryan Diamond Institute का हिस्सा बने अपने business को एक profitable business बनाई और वो भी proper valuation knowledge with practical market experience के साथ Aryan Diamond Institute एक S.A. Institute जहाँ पे 24 courses available है रफ से लेके polish diamond के valuation के साथ with jewelry designing and 14 crash courses and with online courses for more details log on to our website and contact our number given below और ऐसे बहुत सारे course करने के लिए Aryan Diamond Institute का contact करें और ऐसे informative वीडियोज देखने के लिए हमारी ये वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारी Aryan Diamond Institute की जो YouTube चैनल है वो उसको सब्सक्राइब परें ताकि हम आपको और बैटर से बैटर वीडियोज दे पाएं